Hello everyone, yes this is Sovind sir. बहुत बहुत स्वागत है आपका इस बहुत ही खूबसूरत से सेशन में। बहुत सारे क्लास ट्वेल्थ के जो स्टूडेंट्स हैं जो 2024 में Board Exam देने वाले हैं, बहुत ज्यादा स्ट्रेस मोड में इस समय। मतलब अगर उनका भाई स्ट्रेस मेजर किया जाए तो मेरे ख्याल से सबसे हाई स्ट्रेस जो है कि इस समय Board Exam वाले बच्चों का होगा। इतना फ्रस्ट्रेशन, इतना ज्यादा डर का माहौल बना हुआ है, और ये आपके साथ नहीं, ये महाराष्ट्र के लगभग हर बच्चे के साथ होगा, क्योंकि बच्चा ये जोन ही ऐसा होता है। जो Board Exam का जो खौफ होता है ना, वो सच में बहुत डेंजर होता है, और उससे आपको अगर पार पाना है तो एक ही सोल्यूशन है, और वो है कि अपने सिलेबस को आप जितना ज़्यादा रिवाइज कर सकते हैं उतना ज़्यादा रिवाइज कीजिए। यहाँ पर मैं आपके लिए 40 डेज का एक बोलते हैं ना कि बेहतरीन स्ट्रेटेजी लेकर आया हूं, जिसकी मदद से अगर आपको लग रहा है कि मेरा बहुत अच्छा नहीं हुआ है तो ट्रस्ट कर बच्चा, इस वीडियो के बाद आपको लगेगा कि सर आग लग गई है अंदर और अब मैं जो है कि पूरी जान लगा दूंगा। तो ये आपके साथ होने वाला है। इसीलिए अगर आप क्लास ट्वेल्थ में हो और Board Exam देने वाले हो 2024 में, तो ये वीडियो आपके लिए होने वाला है, बहुत खास, बहुत खास, बहुत खास। तो सबसे पहले मैं शुरू करूंगा कि इस वीडियो के माध्यम से कि यार हमको करना क्या है। सर 40 दिन बचे हुए हैं, एक्चुअल में तो 50 दिन है, बट कहीं ना कहीं आपके प्रैक्टिकल एग्जाम होंगे जिसमें आपका 2 4 5 दिन 10 दिन जाने वाला है, जर्नल सबमिशन होगा, वेरिफिकेशन होता है, बहुत सारी चीजें होती हैं, तो वहां पे कम से कम ऑन एन एवरेज 10 दिन आपका जाने वाला है। तो 40 दिन में हम ऐसा क्या कर लें कि जो अब तक मैंने सर पीछे बचे हुए हमारे जो दिन थे, 4 महीने में मैं नहीं कर सका, 5 महीने 6 महीने में नहीं कर सका, सर वो 40 दिन में मैं ऐसा क्या करूं कि जो मुझे बोलते ना कि मुझे उम्मीद भी नहीं है वहां तक मैं पहुंच जाऊं। जैसे कि अगर आपको लग रहा है कि मैं 60% वाला हूं तो शायद आप 75-80 तक पहुंच जाए। आपको लग रहा है कि सर मैं 70-75 वाला बच्चा हूं तो शायद आप 90 तक पहुंच जाए अगर आप ये पैटर्न फॉलो करते हैं। और आपको लग रहा है कि सर मेरे पास होने के भी वादे हैं, मुझे लग नहीं रहा है कि मैं पास हो पाऊंगा, तो ये वीडियो उनके लिए भी रहेगा, क्योंकि इसमें मैं स्ट्रेटेजी जो बताने वाला हूँ एकदम बेसिक से स्ट्रेटेजी लेके जाऊंगा और हर बच्चे के लिए ये फॉलो होने वाला है। तो सबसे पहला जो स्ट्रेटेजी है वो है कि आप अपने सिलेबस को पहचानो। सबसे बड़ी दिक्कत क्या है कि हर एक बच्चा क्या करता है कि ऐसा नहीं कि आपको ने कुछ नहीं पढ़ा है। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि सर मैंने कुछ नहीं पढ़ा है, एकदम ब्लैंक हो, तो ये गलत, मतलब माइंड में एक भर भरा हुआ है, आपको बस ऐसा फील आ रहा हो कि मैंने कुछ नहीं पढ़ा है, बट सच्चाई ये है कि आपने बहुत कुछ पढ़ा है, बट वो सही टाइम पर सही जगह पर याद नहीं आता है। जब भी मैं टेस्ट लिखने जाता हूँ भूल जाता हूँ, जब भी मैं पेपर की बात करता हूँ स्ट्रेस आने लगता है, जब भी Board Exam के बारे में सोचता हूँ डर लगने लगता है, एक दिन की मैं कैसे सब कर पाऊंगा। तो बहुत सारे बच्चे जो है कि अच्छा किए उन्होंने साल भर, बट वो कॉन्फिडेंस नहीं आता अपने ऊपर, वो कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है। तो सबसे पहला क्या काम करना है, स्टार्टिंग से ये समझ लो कि मुझे नई शुरुआत करना है, नए साल से या थर्टी फर्स्ट से ही समझ लो आपको नई शुरुआत करना है। तो करना क्या है सर एग्जैक्टली? आपको सबसे पहला जो पहला पॉइंट मैंने लिखा है, डिसाइड योर फेवरेट चैप्टर। अभी मैंने ये ऑब्जर्व किया कि बहुत सारे लोग होते हैं कि जो बोलते हैं कि अच्छा ये चैप्टर देखो हाई वेटेज इसको पहले कर लो, ये कम वेटेज इसको बाद में करो। मैं इनमें बिलीव ही नहीं करता हूं। उसका रीजन बताता हूं मैं आपको।
अगर आपको हाई वेटेज वाला जो चैप्टर है तो हाई वेटेज वाला चैप्टर ना बच्चा हाई नंबर ऑफ कंटेंट लेकर चलेगा। जाके देखो वहां पर थर्मोडायनामिक्स हो गया, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री हो गया, अल्डिहाइड कीटोन हो गया, भाई इनके पेजेस जाके काउंट करो आप, आपको समझेगा कितना ज्यादा सिलेबस है, कितना ज्यादा सिलेबस है। अगर मैं उतना कर सकता तो मैं आज यहां बैठ के motivation नहीं देखता। सच्चाई बता रहा हूं, थोड़ा सा कड़वा लगेगा बट सच है ये। अगर आपको motivation की जरूरत पड़ रही है, आपका सिलेबस अभी तक खत्म नहीं हुआ है, आप अभी शुरू करने जा रहे हो, तो ऑब्वियस सी बात है कि आप कहीं ना कहीं जो आपका प्लान ऑफ एक्शन था उस पर आप अमल नहीं कर पाए। जो आपने प्लान बनाया था इसके पहले, ठीक है, चार महीने पहले, छह महीने पहले, वो सही से नहीं हो पाया आपके लिए। तब आप इस जोन में आ चुके हो कि सर मुझे स्टार्टिंग से बताइए कि अब मैं क्या करूं। तो इसीलिए रेदर देन कोई टीचर बोलता है कि ये ज्यादा मार्क का चैप्टर इसको पहले कर, बच्चा वो चैप्टर करने में तेरे को दस दिन चले जाएंगे, नहीं कर पाएगा। इसीलिए सबसे पहले क्या करना है सर, आपको जो बच्चों का कुछ पढ़ के नहीं हुआ है, जिनका कुछ पढ़ के नहीं हुआ है, बहुत ठीक ठाक, मतलब बोलते हैं ना कि उनको लग रहा है कि मैं ओके ओके वाले कंडीशन में हूँ, बट वो प्रो वाले कंडीशन में पहुंचना है मुझे, तो उनके लिए सबसे पहले क्या करना है, अपने सोलह चैप्टर में से कम से कम सात आठ नौ चैप्टर आप डिसाइड कर लो कि कौन सा आपके फेवरेट हैं। सर फेवरेट कैसे पहचानेंगे? देखो जब भी आप ऑफलाइन में होंगे, ऑनलाइन में होंगे, यूट्यूब पर देख रहे होंगे, तो कैसा होता है कि आपको पता है कि यार ये चैप्टर पढ़ाते समय ना मेरे को बहुत अच्छा लगा था। एक होता है कि यार टीचर जब पढ़ाता है ना स्टार्टिंग में तो बहुत मजा आता है कि यार ये चैप्टर तो सर के साथ मैं पूरा बैठा था, ठीक है, चाहे कहीं पर भी आपने सीखा होगा, तो ये चैप्टर में मुझे कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा है, ठीक है, बट अभी रिविजन नहीं किया मैं तो भूल गया हूँ, या मुझे याद नहीं आ रहा कि इसमें क्या होता था, बट मुझे याद है कि इसमें मैं बहुत ही मास्टर हुआ करता था किसी जमाने में, बहुत धमाल करता था इस चैप्टर में। तो बच्चा वो आपका फेवरेट चैप्टर था। बोलते ना कि आप अपनी शक्तियों को भूल चुके हो, वाह मेरी शक्तियों को दोबारा भेज, दोबारा मैं एब्जॉर्ब करता हूं चीजों को। किसी जमाने में मैं पढ़ता था लेकिन बीच में थोड़ा डिस्टर्ब हो गया सर, दिवाली की छुट्टी आ गई, क्रिसमस की छुट्टी आ गई, मैं डिस्टर्ब हो गया, मजे करने लगा, मस्तियां करने लगा, सब कुछ मिस हो गया, तो वापस से ट्रैक पाने का समय आ गया है। तो पहला कंसेप्ट क्या है बच्चा, decide your favourite chapter not as per the marks, as per your, बोलते हैं ना कि इंटरेस्ट, आपका किसमें इंटरेस्ट है। किसी बच्चों को लगता है ऑर्गेनिक मेरा बहुत पसंदीदा है सर, ऑर्गेनिक देखता हूँ मेरे को चेहरे खिल जाते हैं मेरे, तो मतलब आप चार चैप्टर आपके फिक्स हैं, चार चैप्टर ऑर्गेनिक के फिक्स है। किसी को लगता है मेरा फिजिकल बड़ा अच्छा है सर, मजा आता है फिजिकल करने में, आपके छह चैप्टर फिक्स है बच्चा। अप्लाइड सर मेरे को बहुत मजा आता है, पीछे का चैप्टर ना जो थियरी पढ़ने में बहुत मजा आता है, सुकून मिलता है मेरे को, फटाफट याद हो जाता है, तो आपके वो चैप्टर फिक्स है। वेटेज कम है ना, नो प्रॉब्लम, चलेगा। इधर हूँ सब बताऊंगा आपको कैसे करना है, ठीक है। किसी को लगता है सर मेरे को इनऑर्गेनिक में मजा आता है, ठीक है, रट्टा मारने में, अंडरलाइन करके लिखने में, याद करने में बड़ा मजा आता है मुझे, तो उनके वो चैप्टर बड़े मजेदार हैं। तो पहला आप decide your favourite chapter, favourite chapter आप डिसाइड कर लो, कम से कम सात आठ चैप्टर आपके सोलह में से होने चाहिए, भले ही आपके छोटे छोटे चैप्टर रहेंगे चलेगा, भले ही आपको कुछ दो बड़े दो छोटे, दो बड़े दो छोटे तो भी चलेगा। पहले अपना फेवरेट चैप्टर डिसाइड करो ताकि आपको ये पता चले कि ये चैप्टर मेरे वो चैप्टर हैं जो मेरे लिए कोर चैप्टर का काम करेंगे, मतलब ये मुझे वो पूरे मार्क्स दिलाने वाले हैं, ठीक है। पहला काम वो करना है। एक बार वो डिसाइड कर लिया, उस चैप्टर को पढ़ना शुरू करो, क्योंकि वो चैप्टर में समय कम लगेगा। यहां पर पूरा खेल जो है ना बच्चा इधर का है, अगर आप एक चैप्टर को तीन दिन दे, दो, दे दोगे ना तो गारंटी कि तुम आने वाले पाँच छः दिन में पढ़ना छोड़ दोगे, क्योंकि आपका कॉन्फिडेंस उठ जाएगा रिवीजन से, पढ़ाई से, क्योंकि आपको पता है कि यार एक दिन एक चैप्टर को करने में तीन दिन लग रहा है, मेरे पास सोलह चैप्टर है, सोलह या अड़तालीस दिन लगेगा, और उसके बाद क्या होगा, फिजिक्स तो बचा है, chemistry chemistry किया, मैथ्स तो बचा हुआ है, आपका पढ़ाई पर से विश्वास उठ जाएगा, आप कर ही नहीं पाएंगे, आप एक डिमोटिवेशन होने लगता है। इसीलिए सबसे पहला जरूरी है कि आप उसके पीछे मत भागो जो हाई वेटेज वाला है, आप उसके पीछे भागो जो आपका पसंदीदा है, उसको रिवाइज करना शुरू करो। उसको करेंगे तो फायदा क्या होगा, हार्डली एक दिन में या शायद कुछ घंटों में आप उस चैप्टर को खत्म कर देंगे, कॉन्फिडेंस आएगा। ये पूरा गेम जैसे मैंने बोला ना कि माइंड में साइकोलॉजी क्रिएट करना है, यार एक चैप्टर मैंने ना तीन घंटे में कर दिया आज, वाह क्या मजेदार है, मैं तो भूल गया था ये सब, लेकिन तीन घंटे में मैंने कर दिया। मालूम पड़ा कि दूसरा चैप्टर भी तीन घंटे में खत्म, एक दिन में दो दो चैप्टर उड़ रहे हैं, कॉन्फिडेंस आना स्टार्ट हो जाएगा कि यार एक दिन में दो चैप्टर कर रहा हूं तो ये बड़ा वाला चैप्टर तो एक दिन में कर ही सकता हूं। जहां पर आप तीन दिन लेने वाले थे वहां पर एक दिन में खत्म होना स्टार्ट हो जाएगा। That is the power of psychology. एक होता है ना कि एक डॉक्टर था, वो छोटी एक बेसिक इंजेक्शन जो थी पंद्रह बीस रुपए की, गांव साइड में उसका दवा खाना था, ठीक है, लोग आते थे उसके यहाँ पर, और वो पंद्रह बीस रुपए का इंजेक्शन लोगों को पाँच सौ रुपये का लगाता था, पाँच सौ रुपये का। तो बस ऐसे ही आ, बोलते ना एक जानकार सज्जन जिनको जानकारी थी कि यार ये तो पंद्रह बीस रुपये का इंजेक्शन है और इसका पाँच सौ क्यों चार्ज करता है, तो वो डॉक्टर से पूछ लिया कि भाई ये तो यार पंद्रह रुपये का इंजेक्शन है, मतलब मार्केट में आएंगे तो पंद्रह का मिलता है और आप इसको लगाने का सिर्फ पाँच सौ ले रहे हो, ऐसा क्यों कर रहे हो यार, गाँव वाले बेचारे गरीब दीन दुखिया वाले लोग हैं, क्यों लूट रहे हो उनको। तो बोला कि भैया इसमें जो है ना बात लूटने की नहीं है, बात है कि जब इंसान को ये पता चलता है कि ये पाँच सौ वाला इंजेक्शन दे रहा है तो इंसान वैसे ही ठीक होने के कंडीशन में धीरे धीरे आने लगता है। That is the game of psychology. यही आपके साथ करना है कि भाई अगर माइंड को ये पता चल जाए कि यार एक चैप्टर तो तीन तीन घंटे में रिवाइज हो रहा है, तीन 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 घंटे में मैं फोड़ रहा हूं, बस बड़ा चैप्टर भी होगा ना तो भी आप तीन घंटे में कवर करने की कोशिश करेंगे, तीन घंटा चार घंटा में खत्म करने की कोशिश करेंगे। ये साइकोलॉजी है बच्चा, इसको अगर आप डीप में पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि साइकोलॉजी क्या होती है। एक ऐसी चीज होती है जो आपको बड़े से बड़ा काम आपको चुटकियों में करवा देगी। ये पूरा का पूरा माइंड गेम होता है और इस माइंड गेम में आपको यहां पर अपने आप को बना के रखना है, ठीक है। दूसरा क्या होगा बच्चा कि आपने सिलेबस डिसाइड कर लिया, रिवीजन स्टार्ट करना शुरू कर दिया। अब उस चैप्टर के, क्योंकि देखो आप रिवीजन तो कर रहे हो, अच्छा चैप्टर है, आपका फेवरेट चैप्टर है नो डाउट, लेकिन अगर आप लिख लिख के थोड़ी बहुत प्रैक्टिस नहीं करेंगे या एटलीस्ट दो चार पांच क्वेश्चन जो खास क्वेश्चन होते हैं अगर उनको ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे तो एग्जाम में ऐसा हो सकता है कि आप वापस से ब्लंडर वाले केस में आ जाओगे। इसीलिए उस चैप्टर के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। सर ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कहाँ से मिलेंगे? तो अगर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात करेंगे तो आप एक तरह से प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी सोच सकते हैं। जो हमारी वरदान बुक है, ऐप पर जाकर उसको आप ऑर्डर देके परचेज भी कर सकते हैं। या आपको लग रहा है कि सर उतना मैं अभी नहीं कर पाऊंगा, ठीक है, तो आप मुझे कोई इंपॉर्टेंट पैटर्न है, कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो वो भी दे दीजिए। तो फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी में हमारे all about chemistry ऐप के ऊपर फ्री मटेरियल जो फोल्डर है वहां पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है बच्चा अपलोड होने वाले हैं। ये एकमात्र ऐसा चैनल है जो Chemistry का पेपर साल दर साल लीक करता है, मैं ओपनली बोल रहा हूं। और इस साल भी काफी एनालिसिस के बाद हम जो है कि वो कंटेंट बना रहे हैं। ऑलरेडी हमारा जो शक्ति बैच है उनको हमने दे दिया है और फ्री वाले बच्चों को first week of January month में हम प्लान करेंगे देने के लिए, ठीक है। तो अगर आप हमारे शक्ति बैच में आना चाहते हो तो वहां पर भी आप आ सकते हो। इस समय डिस्काउंट भी क्रिएट किया गया है, तो थ्री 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 के अमाउंट में ईयर एंड का डिस्काउंट है, वहां पे जाके आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो मिलेंगे ही, साथ में आपको वहां धुआंधार प्रैक्टिस भी करवाई जा रही है, धुआंधार रिवीजन भी हो रहा है, ठीक है। तो कहते हैं ना कि यार अगर मैं रिवीजन करता तो शायद तीन दिन लग जाता, टीचर ने रिवाइज करवाया, पूरा कंसेप्ट भी क्लियर हो गया और समय भी मेरा बच गया। तो शक्ति बैच में आप वो चीज़ आप देख सकते हैं। अब बात होने वाली कि सर हमको डाउट ये आ रहा है ना कि अगर मैंने छोटे छोटे चैप्टर कर लिया तो क्या मैं अच्छा कर पाऊंगा, वेटेज कितना होता है चैप्टर का, मतलब एक चैप्टर से कितना आता है वो मुझे कैसे पता चलेगा। तो उसके बाद जो बच्चा आपके लिए मैंने वो भी रखा हुआ है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। बहुत डिटेल में मैंने ये वीडियो बनाया है आपके लिए, बहुत डिटेल में लेके जाऊंगा आगे। अब मैं कुछ और भी दिखाने वाला हूँ, एक लाइव पेपर लेके दिखाऊंगा कि Board Exam में कैसे आप कम से कम चैप्टर करने के बाद भी बहुत ज़्यादा मार्क्स ला सकते हो, मतलब अनएक्सपेक्टेड कि सर मैंने तो सिर्फ सात आठ नौ चैप्टर ही किया था बट इतना सारे मार्क्स मेरे आ गए, ठीक है, वो पॉसिबल है। तो सबसे पहला क्या है, आपका फेवरेट चैप्टर डिसाइड करो, उस चैप्टर का रिवीजन शुरू करो और उसके बाद उस चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करो, ठीक है। अब सर चैप्टर वाइज की अगर मैं बात करूं तो हमारा Chemistry मेजरली चार पार्ट में डिवाइड है। हमारा Chemistry मेजरली चार पार्ट में डिवाइड है। पहला जो एक से छह चैप्टर होता है उसको हम बोलते हैं फिजिकल Chemistry, सात आठ नौ ये तीन चैप्टर को बोलते हैं इनऑर्गेनिक, दस ग्यारह बारह तेरह ये होता है हमारे लिए ऑर्गेनिक, और चौदह पंद्रह सोलह हमारे लिए होते हैं अप्लाइड Chemistry. अगर मैं वेटेज वाइज वेटेज की बात करूं कि सर जनरली हमारे पास कितना वेटेज होता है, तो solid state solution, ionic equilibrium, chemical thermodynamics, electrochemistry और केमिकल काइनेटिक्स, ये फिजिकल के हैं। सॉलिड स्टेट पांच मार्क का है, लेकिन वेटेज डिस्ट्रीब्यूशन विदाउट ऑप्शन तीन मार्क का ही आएगा। सॉल्यूशन छह मार्क का है, आयनिक इक्विलिब्रियम छह मार्क का है, केमिकल थर्मोडायनामिक्स आठ मार्क का है, नो डाउट, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री सात मार्क का है, केमिकल काइनेटिक्स काइनेटिक्स जो है बच्चा छह मार्क का है, टोटल थर्टी एक मार्क का है और आपको छब्बीस मार्क यहाँ से रेगुलर बेसिस पर मिलेंगे, मतलब ट्वेंटी सिक्स मार्क का आपको यहाँ पर अटेम्प्ट करना होगा, छब्बीस मार्क आपको यहाँ पर लिखने होंगे। सोचो छब्बीस मार्क आपको लिखने होंगे। तो अगर आप पेपर पैटर्न देखेंगे, जब आपको मैं पेपर पैटर्न दिखाऊंगा तो आपको खुद लगेगा कि सर इसमें से अगर मैं एक दो चैप्टर नहीं भी पढ़ता हूं तो भी मुझे लग रहा है कि मैं आराम से कर लूंगा। छब्बीस में से मुझे बीस बाईस तो आराम से मिल जाएंगे, या शायद अठारह अठारह से बीस तक तो मुझे आराम से मिल जाएंगे, क्योंकि ये सब कॉम्बिनेशन बच्चा एक मार्क वाले में दिखेंगे, दो मार्क वाले में दिखेंगे, तीन मार्क वाले में दिखेंगे, चार मार्क वाले में भी दिखेंगे शायद, तोड़ तोड़ के क्वेश्चन तो वहां पर मिलेगा। तो ये चैप्टर वाइज आपका वेटेज यहाँ पर दिखाई दे रहा है। फिर इसके बाद मैं बात करूंगा कि सर जो इनऑर्गेनिक है चैप्टर नंबर एट नाइन टेन, तो एट नाइन टेन जो होता है बच्चा, एलिमेंट्स ग्रुप नंबर सिक्सटीन सेवनटीन एटीन काफी बड़ा चैप्टर है, आठ मार्क का है, और विदाउट ऑप्शन देखेंगे तो छह मार्क का आता है, और इनर ट्रांजिशन भी आठ मार्क का है, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में सात मार्क का है। तो ये सिर्फ तीन चैप्टर, देखो थियरी वाला चैप्टर है ये, मात्र तीन चैप्टर आपको टोटल तेईस मार्क और यहाँ पे सत्रह मार्क मिलेंगे। अब ये थियरी चैप्टर है, इसको अगर थोड़ा बहुत भी ठीक ठाक आपने कर लिया, ट्रस्ट करो इसमें बहुत दिमाग नहीं लगाना। ये अगर ये तो मैं कहूंगा कि ये दो चैप्टर तो ऐसे हैं जो हर किसी का फेवरेट होना चाहिए, क्योंकि इसमें कंसेप्ट भी है भर भर के, थोड़ा सा बीच में ब्लास्ट फर्नेस के बारे में थोड़ा सा थियरी दिया हुआ है, ठीक है, बट उसका आप जोन पढ़ के जाओ बस तो भी चल जाएगा। और कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में भी आपको सीएफसी जो थियरी दिया है बच्चा, क्रिस्टल फील्ड थियरी, उसके सीएफटी, उसके पहले का कंसेप्ट अगर आप पढ़ लेते हो तो भी आपको सात मार्क का है, पांच मार्क मिलेगा, तो उसमें से आप कम से कम पांच में से आराम से मैं कह सकता हूँ कि आपको चार मार्क तक मिल ही जाएगा। हार्डली आपको एक डेढ़ मार्क आपका कटेगा अगर सीएफटी सीएफटी थियरी के ऊपर कुछ पूछा गया, अदरवाइज आप पूरा का पूरा स्कोर कर पाएंगे, क्योंकि चैप्टर ही ऐसा है, हर एक चीज एकदम कंसेप्चुअल है, कहीं पर कोई दिक्कत आने वाली बात नहीं है, ठीक है। सर हमको अगर गो थ्रू करना है यूट्यूब पे तो हम कहाँ पे जाके देखें, तो भाई हमारा LMR series है ऑलरेडी, बेहतरीन सीरीज है, आप जाकर वाई पे यूट्यूब पर जाकर टाइप कीजिए LMR series by Sovind sir, आपको पूरी प्लेलिस्ट आ जाएगी आपके सामने, और वहां पर आप जो है कि हर एक चैप्टर को दो से ढाई घंटे में फोड़ देंगे, ठीक है। टाइम वेस्ट नहीं करना है, टू एक्स की स्पीड में, थ्री एक्स की स्पीड में देखो, वन पॉइंट फाइव की स्पीड में देखो, टाइम बचाना है बच्चा, टाइम बचाना है। अब ये वक्त नहीं रहा कि आप एकदम बोलते हैं ना कि चलो भाई टीचर दो घंटे का तीन घंटे का लेक्चर लिया, हम तीन घंटा बस टीचर के साथ साथ खड़े हैं, क्योंकि अगर आपको लग रहा है कि मेरा पढ़ के हो गया, रिवीजन करना है, तो LMR series की मदद से आप समय बचा सकते हैं। यूट्यूब पर बहुत टाइम वेस्ट होता है, उसको आपको रोकना होगा, सोशल मीडिया से आपको दूर जाना होगा, अदरवाइज बहुत मुश्किल हो जाएंगे आपके लिए, ठीक है। तो ये आपको मिल गया सत्रह मार्क। अगर इसमें से आपने ठीक ठाक भी किया, पंद्रह मार्क तक भी किया, दस मार्क तक भी किया, तो भी आपके लिए काफी स्कोप बचेगा। तो अगर आप देखेंगे पहले वाले में छब्बीस मार्क का था, अगर यहाँ पर बीस मिल जाते हैं, यहाँ पे आपको दस मिलते हैं, तो बीस और दस तीस मार्क तो सिर्फ आपको इस लगभग लगभग बोल सकते हैं नौ चैप्टर से मिल जाएंगे, ठीक है। लेकिन सर मिलना तो चाहिए, जो आप बोल रहे हो वो पॉसिबल है क्या? प्रैक्टिकली पॉसिबल सिचुएशन है, एकदम प्रैक्टिकली पॉसिबल सिचुएशन है। इसके बाद हम बात करेंगे ऑर्गेनिक की, तो येस ऑर्गेनिक भी लगभग चार चैप्टर करना है। हैलोजन डेरिवेटिव सात मार्क का है, ऐसे तो पांच मार्क आएगा। अल्कोहल फिनॉल ईथर छह मार्क का है, ऐसे चार मार्क आएगा। अल्डिहाइड कीटोन येस अगेन आठ मार्क का चैप्टर है, छह मार्क मिलेंगे। अमाइन चार मार्क का है, तीन मार्क का आएगा। अठारह मार्क का है। अगर आपका ऑर्गेनिक ठीक ठाक है तो ये समझ लो कि इसमें आपको अठारह में से दस मार्क, बारह मार्क, पंद्रह मार्क तक आपको आराम से मिल जाएगा। यहाँ पर रिएक्शन का पूरा खेल है। अगर आपका ऑर्गेनिक अच्छा है तो ये आपके अठारह मार्क आपके पक्के होने वाले हैं। अगर आपका ऑर्गेनिक वीक है तो आप चैप्टर डिसाइड कर सकते हो कि यार जो छोटा चैप्टर वो मैं कर लेता हूँ। हैलोजन डेरिवेटिव बहुत छोटा चैप्टर है, छोटा इन द सेंस बड़ा है लेकिन बहुत बेसिक रिएक्शन वाले हैं। S N one S N two mechanism हो गया, बहुत सारा दस बारह डेफिनेशन दिया है, ऑप्टिकल एक्टिविटी, रेसमिक मिक्सचर क्या होता है, डेक्स्ट्रो क्या होता है, लाइवो क्या होता है, प्लेन पोलराइज लाइट क्या होता है, वो सब बेसिक डेफिनेशन है और बाद में सिंपल रिएक्शन और सिंपल प्रिपरेशन है, तो वो आप चैप्टर कर सकते हो। अल्कोहल, फिनॉल, ईथर, कुछ चैप्टर तो इसमें से बहुत सारे रिएक्शन इसमें से यूज हुए हैं, तो ये दो आपको आसानी से हो जाएगा। और अमाइन भाई कितना छोटा है आपको बताने की जरूरत नहीं है, अमाइन बहुत ज़्यादा छोटा है, ठीक है। तो ये तीन चैप्टर भी अगर आप कर लेते हो और अल्डिहाइड कीटोन आपको लग रहा है कि सर नहीं हो पाएगा तो ठीक है ना, कोई बात नहीं, ऑप्शन है ना हमारे पास, पेपर पैटर्न दिखाऊंगा मैं आपको, सब समझ में आएगा। तो ये अठारह मार्क आप जो है कि आसानी से गेन कर सकते हो अगर आप प्लानिंग के साथ बढ़ते हो तो। तो ये समझ में आ गया कि सर किस तरह से होने वाला। और लास्ट का जो सेशन है बच्चा, लास्ट का जो आ, बोलते हैं कि चैप्टर्स है हमारे अप्लाइड Chemistry वाले, biomolecules, introduction to polymer chemistry, green chemistry and nano chemistry है, चार चार मार्क के होते हैं, बारह मार्क का होता है, लेकिन नौ मार्क है। और इसमें से मैं कहूँगा कि हर बच्चे को पाँच छः मार्क आराम से मिल जाते हैं, क्योंकि वन सेंटेंस आंसर में फिल इन द ब्लैंक्स में इनके क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है। वन सेंटेंस आंसर और फिल इन द ब्लैंक्स में ज़्यादा क्वेश्चन दिखेंगे आपको, या दो मार्क वाले में दिखेंगे, चार मार्क वाले तीन मार्क वाले में तो हार्डली कहीं पूछा गया एक एक मार्क करके, अदरवाइज ये बड़े आंसर में दिखते नहीं है। तो ये आपको फुल पैटर्न मैंने बता दिया कि यार एक्चुअली एक चैप्टर से कितने मार्क का क्वेश्चन बनेगा, एक चैप्टर का वेटेज क्या होगा, चैप्टर का समझ में आ गया। अगर आप सबको ऐड करेंगे बच्चा तो बारह बारह पच्चीस और तेईस और थर्टी एट अगर आप ऐड करेंगे तो लगभग नाइन्टी एट होता है। और नाइन्टी एट में से ना आपको सिर्फ और सिर्फ सत्तर मार्क जो है कि आपको लिखने होते हैं। नाइन्टी एट मार्क का टोटल पेपर है। और ये जो जो रहेगा बच्चा वेटेज डिस्ट्रीब्यूशन विदाउट ऑप्शन वो सत्तर मार्क का होता है। हमको सत्तर मार्क का लिखना है और सत्तर में सत्तर मुझे नहीं चाहिए, क्योंकि अगर आप सत्तर में सत्तर वाले बच्चे हो तो आप ये वीडियो देखोगे नहीं पहली बात, क्योंकि आप उस लेवल पर पहुंच चुके हो जहां पर आपका सारी प्रैक्टिस बहुत अच्छी हो चुकी है, ठीक है। ओपनली बोल रहा हूँ, थोड़ा सा टफ लग रहा होगा, अरे सर क्या बोल रहे हैं, मैं सत्तर वाला बच्चा हूँ फिर भी वीडियो देख रहा हूँ, ठीक है, अच्छी बात है। लेकिन जो जिन्होंने सत्तर वाला बच्चा रहेगा वो कहीं ना कहीं इस जोन से ऊपर जा चुका रहेगा कि भाई उसको सब उसकी रिवीजन चल रही होगी, उसकी डबल ट्रिपल चौपल बार रिवीजन चल रही होगी। वो पहली बार रिवीजन का वीडियो नहीं देखा कि मैं पहली बार कैसे करूँ, ठीक है, क्या करूँ, तो उसका रिवीजन चल रहा होगा। लेकिन अगर आपको लग रहा है कि सर मेरा ठीक ठाक पढ़ाई हुआ है, तो ये प्लान जो मैं बता बता रहा हूँ आपको वो फॉलो करना होगा। फेवरेट चैप्टर को डिसाइड करो, वहां से रिवीजन स्टार्ट करो, क्योंकि अभी सबसे बड़ी दिक्कत क्या हो रही है ना कि पढ़ने का सर मन नहीं कर रहा है, सर पढ़ने का मन नहीं कर रहा है। ये भी एक बहुत बड़ा इश्यू आ रहा है बच्चों के बीच में कि सर मुझे पढ़ने का मन ही नहीं कर रहा है, मैं पढ़ने बैठ रहा हूँ लेकिन सर ऐसे तीन तीन घंटे तक मैं एक ही पेज खोल के बैठा रहता हूँ। क्योंकि बच्चा आपने अपना फेवरेट चैप्टर खोला ही नहीं है, आप खोले हो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री जिसका कोई आना बोलते ना एक्स वाई कुछ पता नहीं है, बस टीचर ने बोल दिया हाईएस्ट वेटेज वाला चैप्टर खोल के बैठ जाना, बस बैठ गए खोल कर, कुछ नहीं आ रहा है आपको। बच्चा पहला काम होता है इंटरेस्ट लेकर आना। जब तक आपको इंटरेस्ट नहीं आएगा तब तक आपको मजा नहीं आएगा, तब तक आप मजा नहीं आएगा तब तक पढ़ने में मजा नहीं है। तो बोलते हैं कि जब तक अगर आप कोई काम करते हो और काम अगर आपका मन पसंद वाला हो जाए तो फिर वो काम काम नहीं लगता। वैसे पढ़ाई का भी सीन है, अगर मन पसंदीदा वाला चैप्टर मिल गया जो आपको पसंद है, अगर वो पढ़ना शुरू कर दिया हम लोग, तो फिर आपको वो चैप्टर चैप्टर ही लगेगा, आपको मजा आएगा उस चैप्टर में, ठीक है। तो वहां से आप शुरू करो, एक बार इंटरेस्ट तो लेकर आ बच्चा, साइकोलॉजी के साथ खेल तू, ठीक है, फिर आप देखो कैसे आप आगे कहर मचाओगे। अच्छा ये चीज़ तो समझ में आ गई। अब मैं एक बोर्ड पेपर भी मैं आपको दिखाता हूँ कि यार बोर्ड पेपर में कैसे कैसे क्वेश्चन आ गए पूछे गए हैं, ताकि आपको एक आइडिया मिल जाए कि क्या होता है। देखो यहाँ पर, अब यहाँ पर ये बोर्ड पेपर आपके लिए, सर कौन सा बोर्ड पेपर आपने लिया है, तो अगर मैं इसको देखने जाऊँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 2023 3 1, मतलब 1 मार्च 2023 का पेपर है। क्या बात है सर, 1 मार्च 2023 का पेपर दिखा रहे हो? जी हाँ, 1 मार्च 2023 का पेपर दिखा रहा हूँ। इस पेपर में क्या है जरा देख लो यहाँ पर खास। इस पेपर में ये रेगुलर पेपर है Chemistry का, जो कोड होता है 55 होता है, टोटल 70 मार्क का पेपर है, 3 घंटा आपको मिलने वाले। अब ये जो यहाँ पर जो इंस्ट्रक्शन दिया वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन सेक्शन ए में question number 1 content 10 multiple choice question और कोई ऑप्शन नहीं होगा, 10 के 10 आपको अटेम्प्ट करने होंगे। और सेक्शन बी जो होगा बच्चा क्वेश्चन नंबर 3 से लेकर क्वेश्चन नंबर 14 तक 12 शॉर्ट आंसर होंगे, अटेम्प्ट एनी 8 है। समझो मैं क्या बोल रहा हूँ, 12 में से 8 करना है, मतलब यहां से ऑप्शन की बरसात शुरू हो चुकी है। फिर से देख लो जरा, फिर से देख बच्चा, यहाँ पर जरा देखो, दिख रहा होगा आपको शायद थोड़ा बहुत दिख रहा है सबको, एकदम क्लियर दिखाई दे रहा है? यस क्लियर है बच्चा, देखो जरा एकदम क्लियर दिखाई दे रहा है, यस बहुत क्लियर दिखाई दे रहा होगा। तो सेक्शन बी में 3 से लेकर 14 तक जो क्वेश्चन रहेंगे ये समझ लो कि आपको देखो यहाँ पर ये क्वेश्चन नंबर 2 था, 8 very short answer type correct correcting 1 mark answer. यहाँ पर कोई ऑप्शन नहीं है, सॉरी यहाँ पर कोई ऑप्शन नहीं है, मतलब ये पहले वाले क्वेश्चन में 10 मल्टीपल थे, पूरे सॉल्व करने होंगे। दूसरे वाले में 8 वेरी शॉर्ट आंसर है, पूरे के पूरे हैं, तो 10 और 8 18 मार्क तो भाई आपके शॉर्ट आंसर और एमसीक्यू वाले पैटर्न के हैं। अब 18 में से अगर आपके 10 12 15 डिपेंड, अच्छे बच्चे हो तो अगर अच्छा पढ़ाई किया आपने, अच्छा आपका होल्ड है एमसीक्यू वाले कंटेंट पे, आप MHT-CET भी साथ में कर रहे हैं तो शायद आप पूरा 18 का 18 मार देंगे। पर आपको लग रहा है कि नहीं सर मेरी पढ़ाई इतनी अच्छी नहीं हुई है, ओके ओके है, तो मेरे ख्याल से आप आराम से 12 से 15 मार्क आराम से वहां पे फोड़ सकते हो, यहाँ तक पॉसिबिलिटी है, बिकॉज ये एमसीक्यू है प्लस शॉर्ट आंसर है, जहां पर आंसर कहीं ना कहीं आपको आराम से लिख पाओगे। अब यहाँ पर अगर आपको 10 भी मिल जाते हैं यार, 18 में से 10 भी पकड़ो, चलो 10 पकड़ो, हम एकदम मिनिमम लेके चलते हैं। 3 से 14 जो है, 3 से 14 वाले में बच्चा 12 शॉर्ट आंसर है, अटेम्प्ट एनी 8, ये दो दो मार्क वाले होंगे। देखो यहाँ पे लिखा है क्वेश्चंस कैरिंग 2 मार्क, मतलब ये पूरा 8 दूनी 16 मार्क का क्वेश्चन होने वाला है। अगर मैं 8 अटेम्प्ट करने के लिए बोला है, मैं 5 6 ही कर पाता हूं तो 6 दूनी 12 मिलेंगे, ऊपर 10 मिला था, यहां 12 मिल गए, 10 और 12 26 मार्क जगह पे आ गए आपके, 26 मार्क बच्चा जगह पे आ गए आपको क्वेश्चन नंबर सेक्शन बी तक। और सेक्शन 3 की अगर मैं बात करूं तो 15 से लेकर 26 तक आपको अगेन 12 शॉर्ट आंसर होंगे, अटेम्प्ट एनी 8 होगा, ये 3-3 मार्क का क्वेश्चन होगा। 24 है, यहां पर भी अगर आप बोलेंगे कि सर मुझे 8 के 8 नहीं आ रहे, मुझे 6 आ रहे, 5 आ रहे, 15 पकड़ लो यार, 5 आ रहे अगर आपको, तो 12 में से 5 बोल रहा हूं करने के लिए, ऑप्शन देख रहे हो, 12 में से अगर आप 5 करना है, 7 चैप्टर छोड़ दो, सोचो तो भी आपको ऐसा लगेगा कि यार मेरे को 5 चैप्टर अगर मैं करता हूं ठीक ठाक तो ये वाला सेक्शन तो पूरा का पूरा 15 मार्क मेरे हो जाएंगे, ठीक है। और 15 मार्क होने का मतलब है कि ऊपर क्या था बच्चा, 10 लिया था हमने कंसिडरेशन में, नीचे हमने कितना लिया था, सिर्फ 12 लिया था, 6 क्वेश्चन राइट किए थे, यहां पर और कम कर रहा हूं, 5 क्वेश्चन राइट किया, मतलब सर 10 और 12 22, 10 और 12 22, 22 और यहां पर हमने ले लिया है 5 क्वेश्चन, 15, 22 और 15 आप जोड़ लो कितना होता है, 22 और 15 हो गया भाई हमारे लिए बाईस और पंद्रह कितना हो गया भाई, थर्टी सेवन हो गया, ठीक है, थर्टी सेवन मार्क। सोचो मैं क्या बोल रहा हूँ, थर्टी सेवन मार्क। अभी तो सेक्शन डी तो बचा हुआ है, ऐसा तो नहीं कि सेक्शन डी में आप कुछ नहीं करने वाले हो। तो क्वेश्चन नंबर सत्ताईस से लेकर इकतीस तक पांच लॉन्ग आंसर होंगे, जिसमें से आपको फोर मार्क्स का एक रहेगा और आपको कोई भी तीन करना होगा। अगर हम दो ही कर देते हैं यार, मिला जुला के टूटा फूटा मिला के दो करते हैं, सर हमको कितना है ये, ये कितना है बच्चा जरा चेक करो, अटेम्प्ट एनी थ्री है, मतलब बारह मार्क का है, मुझे छः मार्क मिल जाता है भाई, सैंतीस और छः चालीस, मतलब एकदम कट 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 करके भी ना आपके चालीस बयालीस पैंतालीस मार्क आएंगे। प्रैक्टिकल के पच्चीस तीस मार्क जोड़ लो, पचहत्तर परसेंट आपका ऑन द स्पॉट बन गया, जिसको कुछ पढ़ के नहीं हुआ है। मैं एकदम लोअर लोअर वाला केस कंसिडर कर रहा हूं, जहां पर आपकी प्रैक्टिस बिल्कुल नहीं हो रहेगी। सोचो अगर जैसा बता रहा हूं वैसा करते जाओगे तो सिलेक्टेड अगर आपने सात आठ चैप्टर डिसाइड कर लिया फेवरेट वाले, उसको घिसो बैठकर, और जो चैप्टर आप छोड़ रहे हो, समझो कि अगर कोई चैप्टर आपके माइंड में आ रहा है कि सर मैं आपने बोला मुझे फेवरेट करना है, तो मैंने आठ चैप्टर फेवरेट मैंने मार्क कर लिया, ये मेरे फेवरेट हैं, ये मैं कर रहा हूँ, इसको अच्छे से कर रहा हूँ, बाकी सर आठ का मैं क्या करूँ, तो बाकी आठ का बच्चा जो मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे रहा हूँ ना, वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करो। सेलेक्टेड एक चैप्टर से आठ दस क्वेश्चन कर सकते हो। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप एक क्वेश्चन एक चैप्टर से बीस क्वेश्चन करो, पच्चीस क्वेश्चन करो, वैसा इंपॉर्टेंट नहीं होता है मेरा। मेरा एक चैप्टर में हार्डली दस क्वेश्चन मिलेंगे, वो दस क्वेश्चन ही करके आपको जाना है। तो उस चैप्टर में आप गारंटी है कि अगर चैप्टर पांच मार्क का है तो आप तीन मार्क चार मार्क कवर कर ही लोगे, ये गारंटी मैं दे सकता हूँ, ठीक है। सोचो मैं क्या बोल रहा हूँ। तो भाई पांच अगर आपको सॉरी आठ चैप्टर अगर आपका ऑप्शन में जा रहा है तो कहीं ना कहीं आप उनके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कर सकते हो, सिलेक्टेड क्वेश्चन कर सकते हो। किसी भी चैप्टर को ऐसे ब्लैंक छोड़ के मत जाओ कि सर ये चैप्टर ब्लैंक क्यों, हमारे सर ने बोला था चार चैप्टर तो छोड़ सकता है, ऐसा मत करो, छोड़ नहीं सकता है। आपका फेवरेट नहीं था, आपने उसको बाजू में रखा और उसके सेलेक्टेड क्वेश्चन आपने कर लिए, जो रिपीटेड क्वेश्चन होते हैं, जो थोड़े से लगातार पीवाईक्यूज के रूप में ज़्यादा पूछे गए हैं, ठीक है। आप पीवाईक्यूज वरदान बुक से भी कर सकते हो, या आपके पास जो भी एक्स वाई जेड सोर्स रहेगी वहां से देख लो कि भाई एग्जैक्टली ये कौन से चैप्टर, इस चैप्टर से कौन सा क्वेश्चन बार बार पूछे गए हैं, तो आपको फायदा हो जाएगा। तो सोचो यहाँ पर चालीस पैंतालीस मार्क तो आपको ऐसे ही मिल जा रहे हैं, मतलब एकदम कुछ भी नहीं करने पे, बहुत निग्लिजिबल कंसिडरेशन ले रहा हूँ मैं, मतलब जिस बच्चों को बहुत माइनर मार्क्स मिलेंगे उसके हिसाब से चल रहा हूँ। Use log table is allowed, yes, calculator not allowed होता है, ये सब थोड़े से बोलते हैं ना कि बेसिक बेसिक इन्फॉर्मेशन होती है। और नो डाउट यहाँ पर देखो बोला है correct answer along with its alphabet example A, तो ये आपको बताया है। देखो बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं, सर हमारे क्वेश्चन में क्या करना होता है। देखो it is mandatory to write correct answer along with alphabetical example A, तो उसका आंसर। और बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं कि सर हमको क्वेश्चन भी लिखना है क्या, हमारे प्रीलियम में हमारा मार्क्स काट दिया। नहीं बच्चा, अगर मार्क्स काट रहे हैं आपके प्रीलियम में तो सही तरीका नहीं है। तरीका जो है बच्चा, आपको क्वेश्चन कॉपी नहीं करना है। आपको जैसे एक क्वेश्चन मैंने मैं आपको बता रहा हूँ, एक क्वेश्चन है फॉर एग्जाम्पल कि जैसे मैंने अभी बनाया था शॉर्ट्स में कि एसिटोनाइट्रिल जो है जब उसका रिडक्शन करते हैं तो क्या बनता है, चार ऑप्शन आ गया आपको, टक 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 टक। अब उसमें सी आंसर है इथेनामाइन, तो आपको सिर्फ answer question number one C ethanamine इतना ही लिखना है। अब वो ऊपर का क्वेश्चन मत लिखो दोबारा से, वो टाइम आपका वेस्ट होगा बच्चा, ध्यान देना, ठीक है। समझा कितना करना है।
अब ये पेपर का पैटर्न जो देखो, जो मैंने बताया क्या वही सब यहाँ पे दिख रहा है पेपर में, बिल्कुल वही सब दिखाई देगा। ये सब आपको थोड़ा सा दिया हुआ है कुछ फैक्चुअल थिंग्स जो आपको याद भी होने चाहिए, और नो डाउट अगर याद नहीं तो यहाँ पर बोर्ड की तरफ से आता भी है। देख लो सेक्शन ए चालू हो रहा है, यहाँ पर आप 2023 में जो क्वेश्चन आया था, देखो पहला क्वेश्चन चैप्टर नंबर वन से पूछा गया है कि भाई स्पीयर और एज लेंथ का रिलेशन क्या है, तो मतलब फॉर्मूले बुक से क्वेश्चन पूछा गया हमारे, ठीक है। फॉर्मूला बुक जो है बच्चा, फॉर्मूला आपका है। देखो ये क्वेश्चन टेक्स्ट बुक का जो सॉल्व एग्जाम्पल वहाँ से लिया गया है, आप समझ सकते हो, ठीक है। ये देखो ये आपका जो आपका इक्वेशन है गैसियस फेज वाला, यहाँ पर P I upon two P I, देखो ये वाला जो ऑप्शन होता था शायद से, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा बी वाला। तो इस तरह से आपको देखना है। स्पिन ओनली मैग्नेटिक मोमेंट के ऊपर क्वेश्चन था। देखो ये सब, अब ये सब ऑब्वियस आप राइट कर लोगे क्योंकि ये सब ना बड़े आंसर्स नहीं है। तो मैं वही बोलूँ कि किसी चैप्टर को ब्लैंक छोड़ के मत जाओ, जो इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, आप इंपॉर्टेंट में जाके देखो तो हाँ स्पिन मैग्नेटिक मोमेंट मैंने भी बोला है कि इंपॉर्टेंट है, तो ये इस साल भी आ सकता है, अगले साल भी आएगा, ठीक है। तो ये आपको करके जाना है। जैसे यहाँ पर करेक्ट फॉर्मूला पूछा है आईयूपैक का, सबको पता है आईयूपैक कितना इंपॉर्टेंट है, हमेशा पूछा जाता है। कभी आईयूपैक पूछेंगे, कभी फॉर्मूला पूछेंगे, कभी आईयूपैक पूछेंगे, कभी फॉर्मूला पूछेंगे, कभी ईयान पूछते हैं, ठीक है। क्लासिफिकेशन, आपको थोड़े कोई रिएक्शन पूछ रहा है यहाँ पर, देखो बेसिक क्लासिफिकेशन पूछा है, अलाइलिक हैलाइड्स में से पहचानो कौन सा है, ठीक है। और जो बच्चे हमारे आ, हमारे साथ जुड़ेंगे टॉपर ऊपर में, तो उनको तो ये सब कॉमेडी लग रहा होगा, सर ये एमसीक्यू नहीं, ये तो जोक ऑफ द डे आया हुआ है पेपर में, उनको ऐसा फील होगा। ये भी मैं बता दूं क्योंकि हम अलग लेवल पर घिसाई कर रहे हैं, ठीक है। अच्छा, इस वीडियो के माध्यम से मैं ये भी बोल देता हूँ कि भाई ऑल अबाउट Chemistry जो हमारा ऐप है, उस ऐप के ऊपर अगर आप जाकर देखेंगे तो इस समय जो टॉपर प्रो बैच है या हमारा जो शौर्य प्लस बैच class 11 से ट्वेल्थ के लिए है, टॉपर एस बैच है class 11 से ट्वेल्थ के लिए, ठीक है। जो हमारी शक्ति बैच है जो ट्वेल्थ का क्विक रिवीजन हो रहा है स्कोर बूस्ट करने के लिए, इन सब पे एक डिस्काउंट क्रिएट किया गया है, दैट इज कॉल्ड बोलते हैं ना ईयर एंड ऑफर चल रहा है इस समय। और ये थर्टी फर्स्ट थर्टी फर्स्ट जो दिसंबर है उसके रात बारह बजे तक चलेगा और उसके बाद खत्म हो जाएगा। जैसे आप नए साल में एंट्री करेंगे वैसे ही खत्म हो जाएगा। तो अगर ये वीडियो आप तक पहुंच रहा है और आप इसको देख रहे हो, ठीक है, तो आप जो है कि कोर्स में एनरोल कर सकते हो आपकी चॉइस पर और जो ऑफर है उसका फ़ायदा उठा सकते हो, ठीक है। तो ये देखिए अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, ये थोड़ा सा केमिकल रिएक्शन है। सर मेरा केमिकल रिएक्शन बहुत खराब है, चलो कोई बात नहीं, तो हमने ऑलरेडी कंसिडर किया था कि भाई आपका अच्छा नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं। देखो ये question two comma three dimethyl but two ene, तो यहाँ पर तो शकल से लग रहा है टू कॉमा थ्री है, तो इसको तोड़ेंगे तो ओजोनोलिसिस में तो ये टू एक दो तीन, तो यहाँ पर टू थ्री, मतलब ये कीटोन कीटोन बनने के चांसेस थोड़े से यहाँ पर दिखाई देंगे मुझे लग रहा है। सॉल्व करेंगे तो बहुत ईजी हो जाएगा। ग्लाइकोसिडिक लिंकेज हमारा ट्रिक मालूम है, यस ग्लाइकोसिडिक लिंकेज याद होगा सबको, यस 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 जल्दी से बोलो, which trick I am talking about. Maltose का ट्रिक क्या था बच्चा? स्मिथ माइकल लॉर्ड की एक गर्लफ्रेंड है जो बहुत ही गुड गर्ल है, जो जीजीटी में पढ़ती थी, वहां से आप इसको पता लगा सकते हैं। यार मतलब हमारे रेगुलर लेक्चर से आप फोड़ देंगे। देखो नेचुरल रबर आइसोप्रीन सबको पता है, तो ये सारी चीजें यहाँ पर आपको देखो दस क्वेश्चन हो गए, ठीक है। फिर अगला एमसीक्यू खत्म हो गया। फिर यहाँ पर देखो write the technique use to know the geometry of nano particles, जो आपको टेबल दिया हुआ है ग्रीन Chemistry के अंदर, उस टेबल से क्वेश्चन पूछा गया है। यहाँ पर आपको पूछा गया कि एसिटामाइड लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड मिला तो क्या बनता है, ठीक है, बेसिक बेसिक क्वेश्चन एकदम। Write the structure of product formed when chlorobenzene treated with sodium metal in presence of dry ether, मतलब ये कहीं ना कहीं आपका वर्ट्ज़ फिटिग जैसा आप बोल सकते हो रिएक्शन पूछा गया है, फिटिग रिएक्शन है, क्लोरोबेंजीन को मिला है सोडियम मेटल से, ठीक है, डाईफिनाइल बाईफिनाइल ऐसा कुछ प्रोडक्ट आपका मिलेगा। क्रायोलाइट का कंपोजिशन बता दो, रेगुलर लेक्चर में हमने ट्रिक दिया था आपको, अल्फनाफ्रीन कैफ टू, वहां से क्वेश्चन आया हुआ है, दिखाई दे रहा है। यस, क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट क्या होता है और यूनिट पूछा हुआ है, कंडीशन क्या है स्पॉन्टेनिटी के लिए, कंडीशन क्या होता है गिब्स का, तो भाई जब गिब्स हमारे जीरो से क्या होते हैं, छोटे होते हैं, स्पॉन्टेनियस होता है। गिब्स हमारा जीरो से बड़ा हो गया, नॉन स्पॉन्टेनियस हो गया, इक्वल हो गया तो भाई ये क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, इक्विलिब्रियम हो जाएगा। देखो ये सब चीजें यहाँ पर पूछी गई। मोलार कंडक्टिविटी आपको पता है, lambda equal to hundred into C upon K वाला, अपॉन के वाला फॉर्मूला है, तो बड़ा बेसिक बेसिक सा फॉर्मूले से क्वेश्चन निकला है। देखो लैथेनाइड एक्टिनाइड का जो डिस्टिंग्विश है, ये देखो दो मार्क के लिए आ गया। ये कोई न्यूमेरिकल है, चलो न्यूमेरिकल आपका बहुत स्ट्रांग नहीं है सर, मैं न्यूमेरिकल बहुत पक्का नहीं हूँ, तो आप सिलेक्टेड चैप्टर के करके जाइए जो आपको ईजी लग रहा है, क्योंकि आपको ऑप्शन से मिलता है बच्चा, भर भर के ऑप्शन मिलते हैं। तो ये पेपर आप देख सकते हो, डिफाइन ग्रीन Chemistry है, एडवांटेज पूछा है, सब्स्टिट्यूशनल इंप्योरिटी पूछा गया है, इंटरस्टिशियल इंप्योरिटी पूछा गया है। देख लो जरा पेपर एक बार देख लो, आपको समझ में आएगा। देखो chlorobenzene heated with H two S O four की बात क्या हुआ है केमिकल रिएक्शन में, ethyl bromide heated with silver acetate ester बन जाएगा। एसिडिक बफर सॉल्यूशन बताओ, रिलेशन बताओ पी बी आई टू के साथ में, के एस पी का रिलेशन जो बताना होता है। क्लोरोफॉर्म कॉस्टिक पोटास की बात कर रहा है, मतलब ये कहीं ना कहीं आपका अमाइन से रिलेट क्या होगा, तो कार्बाइल अमाइन टेस्ट हो गया, ये अमाइन से अल्कोहल बन जाएगा, ठीक है। स्टैंडर्ड गिब्स एनर्जी के ऊपर क्वेश्चन आ गया जो आप आराम से कर पाएंगे। अगर आपने इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का न्यूमेरिकल नहीं भी किया है तो कोई दिक्कत नहीं। जो न्यूमेरिकल आपको लग रहा है कि नहीं आ पा रहा है, मुझे बहुत डिफिकल्ट जा रहा है, तो अब वो वक्त नहीं कि आप उस पर बहुत सारा टाइम वेस्ट करो। अगर आपने पहले का प्रैक्टिस किया है तो जरूर रिवीजन में डालो, लेकिन अगर आपने नहीं किया है तो छोड़ दो। बारह से पंद्रह मार्क का न्यूमेरिकल आता है जो कि ऑप्शन के थ्रू आप कवर कर पाओगे, डोंट वरी फॉर दैट, ठीक है। एक पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ आगे बढ़ो यार। आपको अब क्या जो, जो बोलते हैं ना कि जो एकदम डिप्रेशन बच्चे जा चुके हैं, मैं आपको बता दूं कि वैसा नहीं होना है। एक पॉजिटिव एटीट्यूड लेकर आओ कि यस मैं कर सकता हूं, यस आई कैन डू, मैं कर सकता हूं, यस यस यस, ये पॉसिबल है। और वो आपके सामने जीता जागता एग्जांपल दे रहा हूं मैं कि खुद आप देखेंगे कि हाँ सर ये सब क्वेश्चन तो हमने पढ़े हुए हैं, ये सब तो मुझे दिखाई दे रहा है। एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी जो अमाउंट ऑफ मैटर के ऊपर डिपेंड करता है। कैलकुलेट बोला है वर्क डन, देखो दस डेसीमीटर क्यूब, बीस डेसीमीटर क्यूब, टेम्परेचर दिया है, टू मोल दिया है और कैलकुलेट वर्क डन बोला है। और जरा चेक कर लो कि क्या पूछा है, ठीक है। Calculate the work done of two mole दस इससे इससे, तो मतलब सर ये डब्ल्यू इक्वल टू आप जो है आप फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं, है कि नहीं, येस और नो, जरा चेक करो एक बार। Two mole of ideal gas from PV equal to this in a vacuum बोला है, भाई वैक्यूम बोल दिया है, ये तो हमारे साथ बड़ा ही झोल कर रहा है। देखो अब ये क्वेश्चन की खासियत जरा देखो, calculate the work done during, जितना सारा बोल वचन दिया है लास्ट में बोला इन वैक्यूम। अरे सर ये तो फ्री एक्सपांशन हो गया, W इक्वल टू जीरो, खत्म। देख रहे हो गेम कैसा खेल रहा है तुम्हारे साथ, मतलब एक मार्क इसके ऊपर मिल जाएगा और एक मार्क ये लिखने पे मिल जाएगा कि डब्ल्यू यहाँ पर जीरो है बिकॉज ये फ्री एक्सपांशन नेचर दिखा रहा है। सॉल्व करना ही नहीं है इसको, समझे? कितना इजी क्वेश्चन आ रहा है। नायलॉन सिक्स कॉमा सिक्स सबको पता है, फेमस है। Chloric acid, peroxide, disulphuric acid, मतलब ऐसे क्वेश्चन जो होते हैं भाई जोक ऑफ द डे होते हैं। क्यों सर ये तो बड़ा खतरनाक है। मैंने बोला था आपको पी ब्लॉक के अंदर आपको चार तरह के क्लोरीन के एसिड मिलते हैं। कौन कौन सा मिलता है सर? एक हो गया हाइपोक्लोरस एसिड जहां पर एच ओ सी एल होता है, एक होता है chlorous acid H C L O two होता है, पर अब क्लोरिक एसिड होता है जहां पर ओ की मात्रा और बढ़ जाएगी H C L O three, perchloric acid O की मात्रा और बढ़ जाएगी, देख रहे हैं मतलब ऑटोमेटिक आ जाएगा। तो इस तरह से आपको क्या करना है बच्चा, करना होता है। अब यहाँ पर आगे सेक्शन सी वाले में, सी वाले में यहाँ पर ऑस्मोसिस का डेफिनेशन पूछा है, मोलार मास के साथ में रिलेशन पूछ रहा है। सर ये क्या है सर, ये इतना ईजी पेपर आता है क्या? जी हाँ, देखो इथाइल अल्कोहल से इथाइल एसीटेट मतलब एसिटिक एसिड मिला दो आपकी मर्जी, या फिर एसाइल क्लोराइड मिला दो, एसिड एनहाइड्राइड मिला दो, आपके पास इतने सारे ऑप्शन है। फिनॉल से बेंजीन बोला है बनाने के लिए, सर इसके अंदर जिंक, जिंक मिला दो, जिंक मिला दो, जेड ओ बाहर चला गया, बेंजीन बन जाएगा। Diethyl ether into ethyl chloride, sir क्या है ये diethyl ether into ethyl chloride? Diethyl ether को क्या मैं अल्कोहल बना सकता हूँ? यस, उसमें एच सी एल मिला दो, आपका आंसर बन जाएगा। ठीक है, थोड़ा सा कन्वर्जन जरा ज्यादा हो गया है। ये बेसिक क्वेश्चन आ गया अल्फा वाला, देख लो। ये हाइड्रोहेलोजनेशन एक प्रोसेस है जहां पर हम, और किसका बोला जा रहा है देख लो, टू क्लोरोब्यूटेन, मतलब इसमें अल्कोहलिक केओएच मिलाएंगे। अल्फा बीटा पैटर्न फॉलो करो, अल्फा और बीटा पैटर्न फॉलो करेंगे तो two chlorobutane one chlorobutene answer आएगा, जहां पर हम बोलेंगे कि भाई ये मेजर बनता है टू क्लोरोब्यूटेन वाला। ठीक है, ये वाला क्वेश्चन देखो, ये सब तो जो कॉमेडी लग रहा होगा। 2000 मिली मोल, मिली मोल को कन्वर्ट कर दो नॉर्मल मोल में, टेन का पावर माइनस थ्री कर दो। यहाँ पर gas expand isothermally and reversibly, मतलब ये आपका हो गया W equal to, W equal to minus two point three zero three N R T log to the base ten V two upon V one वाला फॉर्मूला लगा दो, आंसर बन गया। देखो चुटकियों में सॉल्व हो रहा है, न्यूमेरिकल को थोड़ा छोड़ के जाना है, छोड़ के नहीं जाना है, फोड़ना है पकड़ के। इंटरस्टिशियल कंपाउंड बड़े बड़े लोगों के बीच में जो छोटे छोटे लोग छुप जाते हैं वो इंटरस्टिशियल है। लेबल डायग्राम बनाना है, एच टू ओ टू का कुछ नहीं करना है, सिर्फ डायग्राम बनाकर आना है, दो एप्लीकेशन लिख दो, बहुत जगह पे यूज होता है इसका, आगे आने वाले दिनों में हॉस्पिटल में यूज होता है। एप्लीकेशन इसके बहुत सारे हैं, जाके देखिए। ये ग्रीन फ्यूल माना जाता है, मतलब कि बोलते हैं ना कि जो एक अच्छा फ्यूल जो, अ, पोल्यूशन क्रिएट नहीं करता है। C O F six three minus बढ़िया से करवा के दिया गया एकदम, चाहे कोई भी हमारी बैच में रहो, चाहे आप यूट्यूब पर भी पढ़ेंगे तो एकदम डिटेल में करवा के दिया कैसे लिखना होता है, हाइड्रेशन कैसे निकालते हैं, मैग्नेटिक प्रॉपर्टी कैसे पहचानते हैं, डायमेट्रिक की पैरामेट्रिक, इनर ऑर्बिटल की आउटर ऑर्बिटल, ज्योमेट्री क्या होता है, सब कुछ आपको करवा के दिया। वही चीज़ यहाँ पर पूछा है तोड़ तोड़ के। सूडो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन हर बार बोला गया है, इसके चांसेस इस बार भी हो सकते हैं आने के लिए। सूडो फर्स्ट ऑर्डर में दो एग्जाम्पल याद करके जाओ, ईस्टर में पानी मिलाना है, या फिर बोल सकते हैं कि यार आ, कोई ग्लूकोज सुक्रोज, जो सुक्रोज होता है, सुक्रोज में पानी मिलाना है डाइल्यूट सल्फ्यूरिक के साथ में तो ग्लूकोज और फ्रुक्टोज बनता है, वो एग्जांपल भी यहाँ पे फिट बैठ सकता है। देखो जीरो ऑर्डर के लिए रिएक्शन पूछा है, अल्डोल कंडेंसेशन आया हुआ है, एनामोलस बिहेवियर आया हुआ है। देखो ये चांसेस रहेंगे। इस बार कौन आया था भाई जरा चेक कर लो, तो एनामोलस बिहेवियर किसका था, ऑक्सीजन का था। इस बार फ्लोरीन आ सकता है, है कि नहीं। देखो ये सारी चीजें आपको, तो कुछ नया है क्या यहाँ पर? कुछ ऐसा लग रहा है कि सर मैं नहीं पढ़ा हूँ, आपको ये पेपर देख के लग रहा है सर कितना ईजी पेपर आया था सर। बच्चा वैसा ही आपको भी आएगा, बस आपको थोड़ा सा अपने ऊपर भरोसा रखना है। Yes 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 we can do, और ये पॉसिबिलिटी है करने की, मैं कर लूंगा सर। इस सेशन के बाद तो आग लग जाएगी मेरे अंदर, कुछ भी हो जाए मैं फोड़ूंगा, अलग लेवल पे फोड़ूंगा मैं। और ये देखो जरा अगला जरा सेक्शन डी देखो जरा लास्ट में 99.9 कंप्लीशन फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन। सर ये नहीं समझ में आ रहा है। अरे बच्चा इसको ठीक से देख जरा, ये तेरा ना बेसिक क्वेश्चन है, यहाँ पर तेरे को टी वन इसका निकालना है, बाद में इसका निकालना है, दोनों को कंपेयर करना है, आपको मिलेगा। यहाँ पर लिख के भी दिया कि three times the timer required for this, मतलब आंसर भी दे दिया है कि तीन गुना होगा, बस आपको प्रूफ करना है। जीडी जो होता है इसको सॉल्व करेंगे, four F seven five D one six H two आपका आंसर आ जाएगा। कार टायर में कौन सी चीज़ होती है, कुछ कार्बन नैनो ट्यूब करके आपका आंसर आता है, वो आपको यहाँ पर मार्क कर देना है। रिलेशन बताना डेल्टा एच डेल्टा यू का, जो कि delta H equal to delta U plus delta N G R T formula होता है, प्रूफ कर दो। पेप्टाइड बॉन्ड किसको बोलते हैं, वल्कनाइजेशन क्या होता है, सब मतलब पढ़ा हुआ नहीं आ रहा तो क्या है बोलो। ये डेंसिटी का फॉर्मूला पढ़ा दिया था, डेंसिटी इक्वल टू नाम upon now N into capital M upon A का क्यूब इंटू एवोगैड्रोज नंबर, वो फॉर्मूला पुटअप करो, आपको आसान आंसर आ जाएगा। सिस और ट्रांस आइसोमर की बात किया है, रेफरेंस इलेक्ट्रोड बेसिक डेफिनेशन है, या तो जिसको जीरो मान लो या तो नॉन वैल्यू होनी चाहिए इलेक्ट्रोड का, वो रेफरेंस हो गया। Bleaching action of ozone is also called dry bleach, yes because इसमें कोई डायरेक्टली वाटर मॉलिक्यूल इन्वॉल्व नहीं होता है, ठीक है। डाउस प्रोसेस आपको पता ही है। तो भाई इसमें क्या दिक्कत आ रही है जरा बोलो, कहीं पर कुछ ऐसा लग रहा है खतरनाक पेपर बना है, किसी भी एंगल से नहीं बना। देखो ये पेपर यहाँ पे खत्म हो गया। तो इस सेशन के माध्यम से मैं यही कहना चाहता हूँ कि Chemistry मतलब ये समझो कि स्कोरिंग सब्जेक्ट है। अगर आपका कोई अदर सब्जेक्ट थोड़ा बहुत वीक भी है तो इसमें आप मैक्सिमम स्कोर कर सकते हो, बहुत मिनिमम करके भी हम 75 तक आराम से पहुंच रहे हैं। अगर थोड़ा सा मेहनत किया बच्चा तो आप 90 टच कर दोगे। आप बोलोगे कि सर क्या 95 आ सकता है, तो नहीं। देखो 95, 98, 99 जो लाने वाले बच्चे होते हैं ना, वो मैं पहले बता दूं कि वो एकदम शार्प माइंडेड होते हैं, उनको किसी motivation की जरूरत नहीं पड़ती कि उनको मोटिवेट करना पड़ रहा है बार बार पढ़ो पढ़ो पढ़ो, नहीं, वो शार्प माइंडेड है, वो पहले से करते रहते हैं, वो डे वन से उनका प्लान होता है। हमारे शहर में बहुत सारे बच्चे हैं 99, 99, 99, 99, 98 वाले बच्चे हैं। हम टेस्ट लेते हैं ना बच्चा, हम देखते हैं यहाँ पर बीस बीस मार्क का टेस्ट होता है ना भाई, बीस की जैसे झड़ी लगी रहती है, तो हमें पता होता है कि वो बच्चे ऑब्वियस है, वो सेल्फ मोटिवेटेड है। ऑनलाइन बैच में आते हैं, वहाँ पर डेडिकेटेड तरीके से लेक्चर बैठते हैं, पूरा बढ़िया से करते हैं और साल भर पढ़ते हैं, और अभी वो एकदम अलग जोन में है कि सर हमको अभी रिवीजन आप जो करवा रहे हो उसके अलावा हमारा पाँच छः बार हो चुका है, और हमने खुद ऐप के अंदर कहीं ना कहीं यूट्यूब पर यहाँ वहाँ करवा के टॉपर बैच के अंदर सब करवा के हम खुद तीन चार बार करवा चुके हैं। shaurya batch में रेगुलर में करवा दिया, देन हमने उनको LMR series बोला था करने के लिए, फिर उसके बाद हमारा टॉपर में हो चुका है, अब शक्ति बैच में दे रहे हैं, तो एक बच्चा हमसे खुद तीन चार बार पढ़ रहा है, ठीक है। तो अगर आप हमारे साथ जुड़े हो या नहीं जुड़े हो, अब ये वक्त जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपका नहीं भी पढ़ के हुआ है, जैसा मैंने बताया है वैसा फॉलो कर बच्चा, मैं बोलता हूँ आप अंगार लगा देंगे, ये गारंटी बोल रहा हूँ। मिलते हैं ऐसे ही खूबसूरत से सेशन में, तब तक के लिए बाय एवरीवन, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम।